कोरोना वायरस के खतरे को लेकर जहां देश भर में लॉकडाउन किया है, वहीं अब bhagalpur से आज एक बड़ी खबर आ रही है कि अब तक जितने भी सैंपल गए थे यहां से कोरोना संदिग्धों के, वो सभी के सभी सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव आई है और उसमें एक भी पॉजिटिव केस नहीं पाया गया है। एक भी कोरोना जो भी संदिग्ध की रिपोर्ट गई थी उसमें से कोई भी पॉजिटिव नहीं पाया गया है। bhagalpur में पाए गए चार कोरोना पॉजिटिव केस के बाद तेईस तारीख को जो जांच हुई थी, डॉक्टरों की हुई थी, सिकंदरपुर में पाए गए जो कोरोना पॉजिटिव है उनके संपर्क वालों की हुई थी और सदर अस्पताल और bhagalpur के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में जितने भी सैंपल लिए गए थे वो डॉक्टर हों या naugachiya के भी इसमें शामिल हैं, उन सभी की रिपोर्ट पूरी की पूरी निगेटिव आई है। कुछ की रिपोर्ट कल निगेटिव आई थी कुछ रिपोर्ट, और आज सदर अस्पताल और जवाहरलाल नेहरू मेडिकल अस्पताल के, के कुल इकहत्तर कोरोना संदिग्धों का रिपोर्ट नेगेटिव आया है, जो एक सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबर है। इसको लेकर के लोगों में भी लगातार संशय बरकरार था, लोग लगातार इस सकते में थे कि आने वाले समय में पता नहीं और किस तरीके से कोरोना पॉजिटिव का केस bhagalpur में बढ़ेगा, लेकिन फिलहाल अब तक के आंकड़े के अनुसार, अब तक की जानकारी के अनुसार जो है उसमें एक भी कोरोना संदिग्ध की रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई है, जो एक बहुत बड़ी राहत वाली खबर है। हालांकि इसके बावजूद पुलिस प्रशासन लगातार सख्ती बरत रहे हैं। इसके लॉकडाउन का पालन करने के लिए जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन लगातार सजग हैं और इसके लिए मार्च पास्ट भी किया जा रहा है और कई तरीके से जांच भी किए जा रहे हैं। लोगों को जितने भी हॉट स्पॉट एरिया है या कंटेनमेंट एरिया है उसमें लोगों को जाने से रोका जा रहा है और दुकानें भी बंद है। दवा की दुकानों को छोड़ करके बाकी सभी दुकानें फिलहाल बंद है। हालांकि भारत सरकार की ओर से कुछ दुकान खोलने की बात तो हुई थी, पर इस पर बिहार सरकार का कुछ अंतिम निर्णय नहीं हुआ है और वो जिला प्रशासन पर इसके लिए ये जिम्मेदारी दी गई है कि वो परिस्थिति को देखते हुए कोरोना संदिग्ध और कोरोना पॉजिटिव केस की स्थिति को देखते हुए उसका निर्णय करे और उसके बाद जो है स्वास्थ्य मंत्रालय के परामर्श के साथ ही किसी तरह की छूट दी जा सकती है। तो ये आज bhagalpur के लिए सबसे बड़ी, bhagalpur वासियों के लिए सबसे बड़ी राहत वाली खबर है कि जितनी भी जांच सैंपल bhagalpur से गई थी उन सारी की सारी जांच सैंपल की रिपोर्ट निगेटिव आई है। और हम बता दें कि हालांकि बिहार में आज जो खबर आई है पूरे बिहार से, वो कुछ अच्छी नहीं है और वो डराने वाली खबर है एक तरह से, क्योंकि आज केवल आज का अब तक का आंकड़ा वो पचास का आंकड़ा को छू गया है, जो पचास पॉजिटिव केस सिर्फ आज पाए गए हैं पूरे बिहार भर से, और इसमें मुंगेर के बाईस केस शामिल हैं। तो मुंगेर लगातार, मुंगेर से लगातार जो पॉजिटिव केस की संख्या है वो बढ़ती जा रही है और वो पहुंच गई है अब नब्बे पर पहुंच चुकी है। और इस तेज़ी से बढ़ते हुए रफ्तार को देख करके इसके लिए सरकार भी लगातार सजग है और ये सोचने वाली बात फिलहाल स्थिति बन गई है। भागलपुर में बेशक राहत है, पॉजिटिव केस नहीं आया, लेकिन पूरे बिहार में जिस रफ्तार से कोरोना पॉजिटिव की संख्या में वृद्धि हो रही है वो चिंता वाली बात है और वो एक खतरे की घंटी बजा रही है। लगातार इसको लेकर परेशानी का माहौल देखा जा रहा है। पिछले पाँच दिनों में 200 कोरोना के पॉजिटिव केस पाए जा चुके हैं, जो पिछले एक महीने में 100 का भी आंकड़ा तक नहीं पहुंचा था। अब पिछले पाँच दिनों में वो 200 तक जा पहुंचा है। और वहीं पूरे देश में अट्ठाईस हज़ार के करीब जो है कोरोना पॉजिटिव के केस हैं और आठ सौ आठ सौ पचास से ऊपर लोगों की इसमें मौत हो चुकी है। हालांकि दुनिया की तुलना में हम भारत में लॉकडाउन के कारण ये इसका बेहतर रिजल्ट आया है कि यहाँ पे और लोग और देशों की तुलना में कम मौत हुई है और इस पर नियंत्रण हुआ है, लेकिन फिर भी लगातार इस केस में वृद्धि होती जा रही है, पॉजिटिव केस मिलता जा रहा है और ये एक चिंता का विषय है। और बिहार से खास करके जो लगातार इतनी तेज़ी से वृद्धि हो रही है, इतनी अधिक संख्या में जो लगातार कोरोना पॉजिटिव केस पाए जा रहे हैं, वो चिंता के विषय है। हालांकि इसके बाद भी हम आपको बता दें कि भागलपुर से ये एक अहम खबर है जो लगातार लोगों के लिए एक डर का माहौल बना हुआ था। लोगों के मन में लगातार लोग यह सोच रहे थे कि पता नहीं जो 177 सैंपल गए हैं उसमें से कितने लोग पॉजिटिव हुए हैं, तो फिलहाल एक भी पॉजिटिव केस उसमें से नहीं आया है। और इसको हाल इस सभी को देखते हुए भी जिला प्रशासन और सरकार की ओर से ए, कोई कोताही बरतने के मूड में कोई नहीं देखा जा रहा है और लगातार सुरक्षा के भी इंतजाम किए गए हैं और लॉकडाउन का सख्ती से पालन करने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है। और सिल्क टीवी भी आप सबों से अपील करती है कि लॉकडाउन का पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग का, को मेंटेन करें और जो इतनी तेज़ी से जो कोरोना पॉजिटिव की केस में वृद्धि हो रही है पूरे बिहार में, उस पर नियंत्रण के लिए हम सबों को साथ आना होगा। हम सबों को साथ मिलकर कोरोना के खिलाफ की लड़ाई को लड़ना होगा, तभी हम इस कोरोना वायरस के खतरे से अपने आप को और अपने देश को सुरक्षित कर पाएंगे। और, और इसके साथ हम अंत में फिर एक बार बता दें कि भागलपुर से फिलहाल एक भी पॉजिटिव रिपोर्ट भागलपुर से नहीं आई है और सभी की सभी रिपोर्ट निगेटिव आई है, जो एक बड़ी और राहत देने वाली खबर है। कैमरा पर्सन सुमित कुमार के साथ रविशंकर सिन्हा, silk TV bhagalpur.